गुड मॉर्निंग दोस्तों, आइए आज पढ़ते हैं जो SSC GD 17 तारीख को पूछे गए जितने भी स्टैटिक जीके के क्वेश्चन थे, आइए उनकी चर्चा कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, कोली नृत्य कहाँ का है? तो भैया कोली नृत्य है महाराष्ट्र का। कहाँ का भैया? महाराष्ट्र का है कोली नृत्य। महाराष्ट्र का एक नृत्य और है लावड़ी, ये भी कहाँ का नृत्य है? महाराष्ट्र का है। महाराष्ट्र में एक महोत्सव मनाते हैं, काला घोड़ा महोत्सव, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काला घोड़ा महोत्सव। काला घोड़ा महोत्सव भैया कहाँ मनाया जाता है? महाराष्ट्र में। लावड़ी यहाँ का एक नृत्य है और एक नृत्य है तमाशा, ये भी यहीं का है। महाराष्ट्र के सीएम आपको पता होगा एकनाथ शिंदे हैं। कौन है भैया? एकनाथ शिंदे यहाँ के क्या है? महाराष्ट्र के सीएम हैं। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? पूछा है वॉलीबॉल में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? तो आवा निपटाई लेने, वॉलीबॉल में टोटल कितने खिलाड़ी होते हैं भैया? वॉलीबॉल में टोटल नौ खिलाड़ी होते हैं, ये तो पता ही है, लेकिन और भी चीज़ें हमें जानना है। जैसे बात कर लेते हैं पहला बेसबॉल। बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं भैया? नौ खिलाड़ी। कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं भैया? सात खिलाड़ी। रग्बी फुटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? रग्बी फुटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? पंद्रह। पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं भाई साहब? चार। वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो ये कहना सात। खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं? नौ। और बात कबड्डी तो हो गया, कबड्डी के बाद हॉकी की बात करें कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह। हॉकी के साथ फुटबॉल में भी कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह। क्रिकेट में कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह। और बात करें नेटबॉल, नेटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं भैया? सात। ये पॉइंट आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, मई 2022 में भारत के विदेश सचिव कौन रहे हैं? तो विदेश सचिव जो वर्तमान में भारत के हैं वो हैं विनय मोहन क्वात्रा। विनय मोहन क्वात्रा ये वर्तमान में हैं, यही थे भी। और इनके पहले अगर पूछ ले, मई से पहले पूछ ले तो हर्षवर्धन श्रृंगला है भैया। हर्षवर्धन श्रृंगला ये हैं कौन? विदेश सचिव। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जलीकट्टू त्योहार आ गया, तो जलीकट्टू त्योहार कहाँ मनाते हैं भैया? तमिलनाडु में मनाते हैं। कहाँ मनाते हैं भैया? तमिलनाडु में। इसमें क्या होता है? इसमें क्या होता है, जो सांड होता है, सांड के सींग और कुबड़ को कंट्रोल में पुरुष लोग करते हैं। एक प्रकार का ये बड़ा खतरनाक त्योहार होता है। बात समझ में आ गया। और बात एक होता है ऐसे कंबाला। कंबाला कहाँ मनाते हैं भैया? ये कंबाला मनाया जाता है कहाँ? कर्नाटक में। कहाँ? कर्नाटक में मनाया जाता है। यहाँ पे कीचड़ में भैंसा दौड़ होता है। और एक और होता है भैया ऊँट दौड़। ऊँट दौड़ कहाँ होता है भैया? राजस्थान में। क्या मनाया जाता है? ऊँट दौड़ मनाया जाता है। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन कह रहा है हरित क्रांति के जनक कौन है? तो भैया हरित क्रांति के जो जनक है विश्व स्तर पर अगर पूछ ले, विश्व स्तर पर पूछा होता तो भैया हम क्या बताएंगे? नॉर्मन बोरलाग। कौन है? नॉर्मन बोरलाग है।
और भारत में कौन है भैया? यम एस स्वामीनाथन है। कौन है भैया? यम एस स्वामीनाथन है। भारत में क्या जनक है? किसके? हरित क्रांति के। हरित क्रांति का प्रभाव किस फसल पर देखा गया? मेनली गेहूं और किस पे देखा गया भैया? चावल पर। हरित क्रांति की शुरुआत नॉर्मन बोरलॉग ने कहाँ से किया था? मैक्सिको से किया था। और भारत में कौन से क्षेत्र में हुआ? यूपी में हुआ था, हरियाणा में हुआ था और पंजाब में हुआ था। मेनली सबसे ज़्यादा पंजाब में, हरियाणा में और पश्चिमी यूपी में देखा गया था। चावल और गेहूं पर देखा गया था। ये पॉइंट आपको याद रखना है। पॉइंट समझ में आ गया। और नॉर्मन बोरलॉग को हरित क्रांति की वजह से 1970 में क्या दिया गया था भैया? नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला क्वेश्चन पूछा था परमाणु क्रमांक 12 किसका है? तो जो परमाणु क्रमांक 12 है भैया ये मैग्नीशियम का है। बात समझ में आया? देखा ही लिख दे लाली। अगला क्वेश्चन है, कहा है कि बहादुर शाह जफर को गिरफ्तार करके कहाँ भेजा गया था? लाल किला में इनको क्या किया गया? कुछ दिन के लिए गिरफ्तार करके रखा गया था और फिर इनको कहाँ भेजा गया? म्यांमार भेजा गया। म्यांमार में कहाँ हो? रंगून। पिया गया रंगून, वहाँ से किए हैं टेलीफोन, ये रंगून। बात क्लियर है। अगला क्वेश्चन है, मनरेगा का संचालन कौन सा मंत्रालय करता है? तो याद रखिएगा जो मनरेगा है उसका जो संचालन है ग्रामीण विकास मंत्रालय करता है। ग्रामीण विकास मंत्रालय ये मनरेगा का क्या करता है? संचालन करता है। नरेगा कब आया था भैया? नरेगा कब आया? इसका एक्ट कब आया था? 2005 में एक्ट आया था। लागू कब हुआ था? 2006 में क्या हुआ था? लागू हुआ था। कहाँ? पहला कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में क्या हुआ था? लागू हुआ था आंध्र प्रदेश में। इसका नाम, इसका नाम जो था दो, दो पहले शुरू में 200 जिलों में लागू किया गया। पूरे भारत में कब लागू किया गया था? 2008 में पूरे भारत में, पूरे भारत में 2008 में लागू हुआ। और बात कर लेते हैं, इसका नाम मनरेगा कब हो गया? दो हज़ार, दो अक्टूबर 2009 को इसका नाम क्या हो गया? मनरेगा। महात्मा गांधी रोजगार गारंटी अधिनियम इसका नाम हो गया दो, दो अक्टूबर 2009 को। अगली बात कर लेते हैं, कौन सा महासागर यस आकार का है? तो कौन सा महासागर यस आकार का, इसका उत्तर हो जाता है भैया अटलांटिक महासागर यस आकार का है। और बात करें ओ आकार का, डी आकार, सॉरी डी आकार का कौन सा महासागर है? आर्कटिक महासागर जो है डी आकार का है। और यम आकार का कौन सा महासागर है? हिंद महासागर जो है ये यम आकार का है। ये पॉइंट आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 किसे दिया गया? तो ये बच्चे कंफर्म नहीं कर पाए हिंदी में कि अंग्रेजी में, तो हिंदी की भी बात कर लेते हैं। हिंदी में बात करें तुमड़ी के शब्द, कौन भैया? तुमड़ी के शब्द ये उपन्यास है और इसके लेखक है बद्री नारायण को, बद्री नारायण को दिया गया। अंग्रेजी की बात कर लेते हैं, अंग्रेजी में किसे दिया गया? तो अंग्रेजी में दिया गया भैया अनुराधा राय को। किसे भैया? अनुराधा राय को दिया गया है। अंग्रेजी और हिंदी आप दोनों याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतीस, सॉरी, बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस तक दिल्ली का शासन किसके हाथ में था? तो दिल्ली में पांच, दिल्ली सल्तनत में पांच लोग थे। पहला है गुलाम वंश, दूसरा हो जाएगा खिलजी, खिलजी वंश के बाद तीसरा बात कर लेते हैं तुगलक, चौथा बात कर लेते हैं सैयद और पांचवा बात कर लेते हैं लोदी वंश। तो गुलाम वंश का जो शासन था 1206 से लेकर के 1290 तक था और 1290 से लेकर के 1320 तक खिलजी वंश का था। 1320 से लेकर के 1414 तक तुगलक वंश का था। सैयद वंश का 1414 से चौदह सौ इक्यावन था और लोदी वंश का चौदह सौ इक्यावन से लेके 1526 तक था। ठीक है, सॉरी, आपसे पूछा है तेरह बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस, तो बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस खिलजी वंश के थे। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला क्वेश्चन आया था, राज्यपाल बनने की उम्र कितनी है? तो राज्यपाल बनने की उम्र भैया पैंतीस वर्ष है। अगर पूछ ले लोकसभा के सदस्य बनने की उम्र कितनी है, पच्चीस वर्ष है। राज्यसभा के सदस्य की उम्र बनने की उम्र कितनी है, तीस वर्ष है। और बात करें विधानसभा जहाँ मुख्यमंत्री लोग होते हैं वो कितने साल में बनते हैं, पच्चीस साल में बनते हैं। राष्ट्रपति भी पैंतीस साल में बनते हैं। तो ये बातें भी आप क्या करोगे, याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन का है तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 25 से 28 का संबंध किससे है? तो याद रखिएगा 25 से 28 का जो संबंध है मौलिक अधिकार में है। मौलिक अधिकार भाग तीन में है, अमेरिका से प्रेरित है, जिसमें 12 से 35 का अनुच्छेद है। और इसमें पहले कुल मूल अधिकार सात थे, वर्तमान में कितने हो गए हैं, छः हो गए हैं। और वो छः कौन थे हैं? पहला समानता का अधिकार चौदह से अट्ठारह। दूसरा बात कर लेते हैं, पहला तो समानता का अधिकार बता ही दिए हैं, दूसरा क्या इंपॉर्टेंट है वो सुनिएगा। दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से कौन है भैया, 19 से का है 22 तक है। तीसरा है भैया शोषण के विरुद्ध अधिकार। शोषण के विरुद्ध अधिकार ये कहाँ से कहाँ तक है? तो याद रखिएगा 23 से लेकर के 24 तक है। चौथा बात कर लेते हैं भाई साहब धार्मिक, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार ये है 25 से क्या 28, ये पूछा गया था। और पांचवा कौन सा अधिकार है भैया, संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार। संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार ये कहाँ से है, उनतीस से लेकर के तीस तक है। और एक और है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहाँ है, अनुच्छेद बत्तीस में है। और इसी अनुच्छेद बत्तीस को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की क्या कहा है, आत्मा कहा है। अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि भैया शुंग वंश की स्थापना किसने किया है? तो आइए कुछ वंश की बात कर लेते हैं। तो कुछ वंश की अगर हम बात करें तो जैसे अगर आपसे बात करें, पहले हम देख लें हर्यक वंश। हर्यक वंश के संस्थापक कौन है भैया, बिंबिसार हैं।
बिंबिसार। और इनकी राजधानी क्या थी? राजगिरी थी। दूसरा है शिशुनाग वंश। शिशुनाग वंश के संस्थापक कौन है भैया? शिशुनाग हैं। इनकी राजधानी पूछ ले तो वैशाली है। अगला बात कर लेते हैं, शिशुनाग के बाद आता है नंद वंश। नंद वंश के संस्थापक किसने है? महापदा, महापदम नंद थे। महापदम नंद थे। इनकी राजधानी पाटलिपुत्र है। नंद वंश के बाद आता है मौर्य वंश। मौर्य वंश के संस्थापक कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य हैं। एक पॉइंट जी, चंद्रगुप्त मौर्य हैं। चंद्रगुप्त मौर्य हैं। इनकी राजधानी क्या है भैया? पाटलिपुत्र है। अगला है शुंग वंश। शुंग वंश की स्थापना पुष्यमित्र शुंग ने किया था, यही पूछा गया था। इसकी राजधानी क्या है भैया? पाटलिपुत्र है। अगला है कर्ण वंश। कर्ण वंश की स्थापना किसने किया था? तो भैया वासुदेव किए थे। कौन किए थे? वासुदेव किए थे। इसकी राजधानी क्या है? पाट, आपका पाटलिपुत्र ही है। अगला है सातवाहन वंश। कौन भैया? सातवाहन वंश। सातवाहन वंश के संस्थापक कौन है भैया? सिमुक है। के है भैया? सिमुक है। इनकी राजधानी प्रतिष्ठान है। अगला है कुषाण वंश। कुषाण वंश के संस्थापक कौन है? कडफिसस हैं। कौन भैया? कुजल कडफिसस है। इनकी राजधानी पुरुषपुर है। अगला है गुप्त वंश। गुप्त वंश के संस्थापक कौन है भैया? श्री गुप्त है और राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र थी। सारा चीजें आपको हमने बता दिया है। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक के सीएम कौन है भैया? कर्नाटक के सीएम है बसवराज, बसवराज बोम्मई। ये कर्नाटक के क्या है सीएम, ये पूछा गया था। हम आपको लगातार बता देते हैं। पहला, हिमाचल प्रदेश के सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू हैं। बिहार के सीएम नीतीश कुमार हैं। महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे हैं। गुजरात के भूपेंद्र पटेल हैं। अरुणाचल प्रदेश के पेमा खंडू हैं। राजस्थान के अशोक गहलोत हैं। और कर्नाटक के तो बता ही दिली। और बता गोवा, गोवा के प्रमोद सा, प्रमोद सावंत हैं। और आंध्र प्रदेश के वाई एस जगनमोहन रेड्डी हैं। मणिपुर के एन बीरेन सिंह हैं। त्रिपुरा के माणिक शाह हैं। हरियाणा के कौन है भैया? मनोहर लाल खट्टर है। हाँ, तेलंगाना के के चंद्रशेखर राव हैं। उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ जी हैं। और पश्चिम बंगाल के ममता बनर्जी हैं। और छत्तीसगढ़ के भूपेश बघेल हैं। केरल के पिनरई विजयन हैं। और सिक्किम के प्रेम सिंह तमांग हैं। नागालैंड के नेफ्यू रियो हैं। झारखंड के हेमंत सोरेन हैं। उड़ीसा के नवीन पटनायक हैं। मिजोरम के जोराम थांगमा हैं। मध्य प्रदेश के आपका शिवराज सिंह चौहान हैं। असम के हिमंत बिस्वा सरमा हैं। और नई दिल्ली के अरविंद केजरीवाल हैं। पंजाब के भगवंत मान हैं। तमिलनाडु के एम के स्टालिन हैं। मेघालय के कॉनराड संगमा हैं। और पुदुचेरी के रंगा स्वामी हैं। और उत्तराखंड के पुष्कर सिंह धामी हैं। ये सारा चीज़ आपको हमने बता दिया, दिमाग में बैठा लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की चर्चा करें। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? तो जो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एनटीपीसी में भी पूछा गया था। तो राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? भैया करता है राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय ये राष्ट्रीय आय की क्या करता है? गणना करता है। किस विधि से होता है? एक होती है उत्पाद विधि और एक होती है आय विधि और एक होती है उपभोग विधि। ये तीन विधि से राष्ट्रीय आय की क्या होती है? गणना होती है। आजमगढ़ उपचुनाव, आजमगढ़ उपचुनाव का वीडियो आपको हमने पूरा वीडियो ही डाल दिया है कि कौन बना है। तो आजमगढ़ उपचुनाव में भैया इसका वीडियो आपको कल, आपको सत्रह तारीख करंट अफेयर में पहला ही क्वेश्चन आपको सारे उपचुनाव डाल दिए हैं, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। लेकिन यहाँ उपचुनाव कौन जीते भैया? उपचुनाव से हर एग्जाम में, हर शिफ्ट में क्या क्वेश्चन आ रहा है। ये जीते हैं दिनेश लाल यादव जी, निरहुआ बीजेपी पार्टी के, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जल विद्युत उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में कौन सा है? तो भैया ये पांचवें नंबर पे। पहला किसका है? चीन का है। पहला किसका है भैया? चीन का। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, अनुच्छेद इक्कीस ए का संबंध किससे है? तो ये भैया जोड़ा कब गया? छियासवां संविधान संशोधन 2002 में जोड़ा गया। और इसका संबंध भैया ये है कि क्या है, चौदह से क्या जीरो से छः से छः से चौदह वर्ष के बच्चे को अनिवार्य निःशुल्क शिक्षा दिया जाए। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये रहा आज का हमारा स्टैटिक जीके जो आपके SSC exam में पूछा गया। वीडियो पसंद आए और आपको इसी प्रकार का और वीडियो चाहिए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।